प्यारे बच्चों, मैं आशीष अग्रवाल आप सभी का स्वागत करता हूं विद्या क्लासेस में। बच्चों, आज हम 11th क्लास की Physics पढ़ रहे हैं और 11th क्लास के बच्चों Physics में हमारा जो सेकंड पार्ट है वो चल रहा है, ठीक है। और सेकंड पार्ट में बच्चों जो हमारी पहली यूनिट थी उस पहली यूनिट का चैप्टर नंबर 2 जाएगा और एनसीईआरटी के अकॉर्डिंग बच्चों चैप्टर नंबर 9 जाएगा, ठीक है। और आज का जो बच्चों इस चैप्टर का लेक्चर होने वाला है ये, ये लेक्चर नंबर रहेगा बच्चों आपका 2, ठीक है। तो देखिए बच्चों, आज हम पढ़ने वाले हैं द्रव के प्रवाह के बारे में कि कैसे इसका द्रव का प्रवाह होगा, कैसा नहीं होगा। तो सबसे पहले बच्चों हमारा हेडिंग जाता है तरलों का प्रवाह, है ना। इसमें हमारा आता है सबसे पहले बच्चों हेडिंग आपका धारा रेखीय प्रवाह। <clears throat> धारा रेखीय प्रवाह। अब बच्चों धारा रेखीय प्रवाह क्या होता है कि जब भी किसी भी सरफेस में कह दो या किसी नली में कह दो या किसी मार्ग में कह दो कि जब कोई द्रव बहता है वो एक ही मार्ग का अनुसरण करता है। जब कोई द्रव बहता है और वो एक ही मार्ग का बच्चों अनुसरण करता है, ठीक है, एक ही मार्ग का अनुसरण करता है, तो उसके इस प्रकार बहने को हम कहते हैं द्रव का धारा रेखीय प्रवाह। यानी कि अगर आप बच्चों यहाँ पर देख पाएँ तो आपको नजर आएगा यहाँ पर कि एक आपका जैसे यहाँ पे ये वाला द्रव है, देखिए जैसे मान लो आपके पास में ये वाला एरिया हो गया, ठीक है, जैसे मान लो हमारे पास में ये वाला एरिया हो गया, ठीक है, और ये वाला एरिया के बाद में बच्चों मान लेते हैं कि जैसे हमारे पास में ये वाला एक यहाँ पे नली हो जाती है, ठीक है, इस तरीके से मान लो नली जा रही है और ये वाले मान लो इस तरीके से नली जा रही है, ठीक है, यहाँ पे दूसरा आपका एक एरिया बन जाता है, ठीक है। तो मान लो अगर ये आपके पास में बच्चों सरफेस है ये वाला एरिया, इसको हम अगर हम ये कह दें, इसको बच्चों अगर हम यहाँ पे बी मान के चल लेते हैं, ठीक है, अगर बच्चों इसको बी मान के चल लेते हैं यहाँ पे, तो जब कोई द्रव आपका इस प्रकार फ्लो होता है, इस प्रकार बहता है बच्चों आपका, कि वो एक ही मार्ग का अनुसरण करे, एक ही मार्ग का अनुसरण करे इस तरीके से, और वो बाहर निकल जाए, ठीक है। जब कोई द्रव इस प्रकार प्रवाहित होता है कि किसी एक ही बिंदु से गुजरने वाले, एक ही बिंदु से गुजरने वाले सभी कण एक ही मार्ग का बच्चों अनुसरण करते हैं और एक ही मार्ग का अनुसरण करते हैं, उसके वेग पूर्ववर्ती कणों के वेग के बराबर होता है, तो द्रव के ऐसे प्रवाह को बच्चों कहते हैं धारारेखीय प्रवाह, ठीक है। और द्वारा द्वारा अपनाए गए मार्ग को कहते हैं धारा रेखा।
ठीक है, तो आप इसमें बच्चों देख सकते हैं, इसमें बच्चों आप देख सकते हैं कि जैसे आपके पास में यहाँ पे कोई नली थी, इसमें नली में जैसे द्रव आपका बह रहा है तो यहाँ से जो आपका ए हिस्सा रहा होगा ये वाला, ए हिस्सा रहा होगा ये वाला, और ये वाला आपके पास में बच्चों बी हिस्सा रहा होगा। तो जब ए से बी की तरफ कोई द्रव बहता है तो मान लेते हैं कि ए पर भी स्पर्श रेखा खींचते हैं तो वो वी वन वेग से जा रहा होगा, और जब पॉइंट बी पर जाता है तो वो वी टू वेग से जा रहा होगा। ठीक है, यानी कि मार्ग ए बी जिसके अनुदिश तरल कण एक के बाद एक कण करके गुजरते हैं और धारा रेखीय धारा रेखा कही जाती है। दूसरे शब्दों में हम बच्चों कह सकते हैं धारा रेखा उस पथ को कहते हैं जिसके किसी बिंदु पर खींची गई स्पर्श रेखा उस बिंदु पर तरल कण के वेग की दिशा को बच्चों प्रदर्शित करती है। किसी बिंदु पर खींची गई स्पर्श रेखा, यानी कि इस बिंदु पर जाएगी खींची हुई स्पर्श रेखा तो वी टू वाली आपके आ जाएगी और ये वाली बच्चों आपकी वी वन वाली, तो उस वेग की दिशा को रिप्रेजेंट करती है। ठीक है, अब धारा रेखीय वेग के जो प्रवाह के गुण होते हैं बच्चों, उसमें क्या गुण होंगे आपके? नंबर एक अगर आप देखें यहाँ पे तो पहला गुण आपको होता है कि धारा रेखीय प्रवाह में किसी धारा रेखीय प्रवाह में किसी दिए गए किसी दिए गए बिंदु पर द्रव के वेग की दिशा और परिमाण समय के साथ बच्चों परिवर्तित नहीं होते हैं, समय के साथ परिवर्तित नहीं होते हैं। ठीक है, नंबर दो आपका, दो धारा रेखाएं परस्पर प्रतिच्छेद नहीं करती हैं। दो धारा रेखाएं एक दूसरे के बच्चों प्रतिच्छेद नहीं करती हैं, वो एक ही मार्ग का चूंकि अनुसरण करते हैं, अगर प्रतिच्छेद कर देंगे तो फिर वो द्रव का प्रवाह धारा रेखा बच्चों बना नहीं रहेगा। ठीक है, नंबर तीन आपका होगा धारा रेखा के किसी एक बिंदु पर किसी एक बिंदु पर द्रव का वेग नियत रहता है, जबकि इसके भिन्न भिन्न जबकि इसके भिन्न भिन्न बिंदुओं पर द्रव के वेग भिन्न भिन्न होते हैं, भिन्न भिन्न बिंदुओं पर वेग भिन्न भिन्न होते हैं। ठीक है, नंबर चार, धारा रेखीय प्रवाह श्यानता पर निर्भर करती है, घनत्व पर नहीं। श्यानता क्या होती है बच्चों भी समझाएंगे। श्यानता नॉर्मली क्या होता है कि किसी भी द्रव का वह गुण होता है जो द्रव की परतों के बीच उसकी गति का विरोध करता है। एक तरीके जो श्यानता है वो भी एक श्यानता किसी भी द्रव का गुण होगा। जैसे अगर आप जानते हैं कि हम बीकर में कोई भी द्रव रखते हैं, उसको जब हिला देते हैं, है ना, तो न्यूटन की गति के नियम के अनुसार वहां पर काम करता है कि हम जानते हैं ना कि यदि कोई वस्तु विराम की अवस्था में तो विराम की अवस्था में रहेगी। तो जैसे आप जानते हैं कि बीकर में आपने कोई द्रव रखा है तो वो पानी या वो द्रव आपका ऐसे ही रखा रहेगा जब तक उसको कोई बाह्य बल न लगाए। लेकिन जैसे आप डंडी डालकर उसको हिलाते हैं, यानी कि आपने बाह्य बल लगाया और बाह्य बल लगाकर उसको आप उसको गति की अवस्था में ले आए। जब आप उस रोड को या उस छड़ को निकाल लेंगे तो फिर वो गति की अवस्था <coughs> गति की अवस्था में बना रहना चाहिए, लेकिन वो गति की अवस्था में बना ना रह के कुछ समय बाद बच्चों ठहर जाता है। तो उसको वहां पर रोकने के लिए कौन आता है? तो उसका मतलब वहां पे उसकी द्रव की परतों के बीच भी कोई उसकी गति का विरोध करता है, जिसको हम यहाँ पर श्यानता कहते हैं। ठीक है, और उस गुण के कारण बच्चों कोई भी द्रव आपका बहता हुआ रुक जाता है। ठीक है, नंबर पांच आपका बच्चों यहाँ पे, यदि द्रव के अंदर भिन्न भिन्न बिंदुओं पर वेगों के परिमाण भिन्न भिन्न हो किंतु उनकी दिशाएं समांतर हो तो ऐसे प्रवाह को पटलित या स्तरीय प्रवाह कहते हैं। नंबर छह, द्रव के किसी प्रतिच्छेद के लंबवत गुजरने वाली, लंबवत गुजरने वाली धारा रेखाएं जितनी अधिक होंगी उस परि-, परिच्छेदन का द्रव का वेग उतना ही अधिक होगा, ठीक है। चलिए बच्चों अब आगे चलेते हैं। नंबर दो आपका जाता है बच्चों विश्रुत प्रवाह, <coughs> ठीक है। अब विश्रुत प्रवाह क्या होता है कि जब कोई द्रव किसी <coughs> बहते समय एक ही मार्ग का अनुसरण ना करे, जब कोई द्रव बहते समय एक ही मार्ग का अनुसरण ना करे तो ऐसे केस में उस प्रवाह को बच्चों विश्रुत प्रवाह कहते हैं, जब वो टेढ़ा मेढ़ा गति कर रहा हो, ठीक है। यानी कि अगर हम इसमें यहाँ पर कहें तो उस तरीके से हम कह सकते हैं कि मान लेते हैं कि अगर आपके पास में कोई ये नली इस तरीके से यहाँ पर रही होगी, ठीक है, ये नली आपके पास बच्चों इस तरीके से रही होगी, ठीक, और उसमें जो द्रव का बच्चों प्रवाह आपका होगा, हम ऐसा मान के चलते हैं कि वो धारा रेखीय प्रवाह आपका ना हो, है ना, इस तरीके से टेढ़ा मेढ़ा आपका प्रवाह हो रहा हो, ठीक है, इस तरीके से प्रवाह हो रहा या इस तरीके से बनना आपके गोल चक्कर बनना यहाँ पे, है ना, इस तरीके से <coughs> जा रहा हूँ, तो इस तरह का जो प्रवाह होता है बच्चों वो प्रसुत प्रवाह होता है, ठीक है, यानी कि वो एक ही मार्ग का अनुसरण बच्चों नहीं करते हैं, ठीक है। तो यहाँ से अगर इसको एरिया को बच्चों यहाँ पे पॉइंट ए मान लेते हैं, यहाँ पे इस पॉइंट को बच्चों बी मान लेते हैं, है ना, एक ही मार्ग का अनुसरण बच्चों ये वाला करना चाहिए था बट ये इसको नहीं कर रहा है, तो ऐसा आपका कहलाएगा बच्चों आपका ये प्रसुत प्रवाह या विशुद्ध प्रवाह कहलाएगा, ठीक है। <clears throat> अब देखिए श्यानता, श्यानता जैसे बच्चों अभी आपको समझा रहा था मैं कि श्यानता क्या होती है, विस्कोसिटी, है ना। तो श्यानता क्या होती है बच्चों, श्यानता किसी भी द्रव का वह गुण होता है जिस गुण के कारण कोई भी द्रव आपका गति की अवस्था का गति अपनी गति का विरोध करता है, है ना, और उसको गति का विरोध करते समय श्यानता के गुण के कारण ही बच्चों वो रुक जाता है गति करता हुआ। देखिए किसी स्थिर सतह पर स्थायी अवस्था में प्रवाहित द्रव की विभिन्न परतों से मिलाकर बना हुआ माना जा सकता है। स्थिर सतह के संपर्क वाली परत का वेग शून्य होता है। जैसे हम स्थिर सतह से यानी कि उसको जब देखते हैं तो वो गति नहीं कर रहा होता, तो उसको मान के चलते हैं उसका वेग बच्चों जीरो रहा होगा, ठीक है। <clears throat> स्थिर सतह यानी कि नीचे वाली जो सतह होती है उसको वेग को जीरो बच्चों मान के चलते हैं। जैसे जैसे हम स्थिर सतह से बच्चों दूर जाते हैं तो द्रव परतों का वेग <clears throat> बढ़ता जाता है। हम द्रव की दो क्रमागत ए व बी पर विचार करें, परतों ए और बी पर विचार करें तो परत बी का जो वेग होगा बच्चों आपका वो अधिक होगा, क्योंकि जो परत बी है आपकी वो नीचे से ऊपर की तरफ है। जैसे हमने बताया कि स्थिर वाली बच्चों स्थिर सतह है, जब स्थिर सतह होगी तो वहां पर वेग आपका जीरो होगा, तो जैसे जैसे आप ऊपर की तरफ चलेंगे तो वेग की वैल्यू आपकी इंक्रीज करने लगेगी। तो अगर ए और बी में बात करें बच्चों उसका मतलब ऊपर वाली परत का वेग ज्यादा रहा होगा।
ठीक है, <coughs> के कारण तुलनात्मक रूप से कम वेग वाली परत होने के कारण, तो हम यहाँ पर ये देखते हैं कि बच्चों जो ए परत होती है उसका वेग कम होगा, है ना, त्वरित करने का प्रयास करती है, जबकि परत बी का वेग कम, है ना, परत बी परत ए को अवमंदित करने का प्रयास करती है, यानी उसको रोकने का बच्चों प्रयास करती है। इस प्रकार दोनों परतों के बीच में पश्चगामी स्पर्श रेखाएं खिंचाव, है ना, यानी घर्षण बल बच्चों कार्य करता है, ठीक है, जो दोनों परतों के बीच आपेक्षिक वेगों को समाप्त करने का प्रयास करता है, यानी कि ये वाली जो परत होगी इसका वेग कम होगा, इसको आगे जाने से रोकने का प्रयास करेगी और ये बच्चों इसको आगे जाने का प्रयास करेगी, ठीक है। तो एक तरीके से दोनों परतें एक दूसरे को रोकने का बच्चों यहाँ पर प्रयास करती हैं, उनके वेग को जीरो करने का प्रयास करती हैं, ठीक है। तो द्रव का बच्चों यह गुण कहलाता है श्यानता, ठीक है, अर्थात द्रव का वह गुण, अर्थात द्रव का वह गुण जिसके कारण द्रव अपनी भिन्न भिन्न परतों के मध्य होने वाली सापेक्ष गति का बच्चों विरोध करता है, श्यानता कहलाती है, ठीक है। तो मेन परिभाषा अगर आपसे कोई पूछ ले कि श्यानता की मेन परिभाषा क्या होती है, तो आपको बच्चों ध्यान देना है, आपको लिखना है यहाँ पे श्यानता के लिए, श्यानता के लिए बच्चों आपको यहाँ पर इसको लिख के आना होगा, यहाँ पर आपको इसको लिख के आना होगा। बस आप इसको ध्यान देंगे कि हम इसको यहाँ से लिख कर आएंगे, ठीक है, कि द्रव का वह गुण जिसके कारण द्रव अपनी भिन्न भिन्न परतों के मध्य होने वाली सापेक्ष गति का विरोध करता है, श्यानता कहलाता है, ठीक है। चलिए अब आगे चलेते हैं। <clears throat> अब देखते हैं बच्चों द्रव के प्रवाह में वेग प्रवणता या एवं श्यानता गुणांक। अब वेग प्रवणता क्या है, यानी कि वेग में बच्चों परिवर्तन, दूरी के सापेक्ष वेग में कितना परिवर्तन हो रहा है उसको बच्चों यहाँ पर कहा जाएगा वेग प्रवणता, ठीक है। तो ध्यान देंगे यहाँ पे वेग प्रवणता आपका। <clears throat> जब कोई द्रव धारा रेखीय प्रवाह में बहता है, जब कोई जब कोई द्रव धारा रेखीय प्रवाह में बहता है तो प्रवाह के लंबवत दिशा में दूरी के सापेक्ष वेग परिवर्तन की दर को वेग प्रवणता कहते हैं, ठीक है। दिशा में दूरी के सापेक्ष, किसके सापेक्ष बच्चों, दूरी के सापेक्ष वेग परिवर्तन की दर को, वेग परिवर्तन की दर को बच्चों क्या कहते हैं, वेग प्रवणता कहते हैं, ठीक है। तो उम्मीद करते हैं आपको बात यहाँ तक समझ में आ रही होगी। जब कोई द्रव धारा रेखीय प्रवाह में बहता है तो प्रवाह के लंबवत दिशा में दूरी के सापेक्ष बच्चों वेग परिवर्तन की दर को वेग प्रवणता कहते हैं। तो बच्चों हम मान के चलते हैं कि हमारे पास में कोई यहाँ पर एक तल होगा एक्स वाई, जो उसका ये दृढ़ क्षैतिज तल होगा जहां पर वो स्थिर अवस्था में होगा, तो यहाँ पर बच्चों वेग होगा शून्य, ठीक है। उसके बाद बच्चों हमने दो परत कंसिडर कर ली है। <coughs> पहली परत बच्चों हमने ले ली ए बी ए वाली, ठीक है। दूसरी परत बच्चों हमने यहाँ पे ले ली है ये वाली सी डी, ठीक है। तो आप यहाँ पे देखेंगे बच्चों आपको नजर आ रहा होगा कि इस परत की यानी कि एक्स से ए तक की, एक्स वाई तल से ए बी परत की जो डिस्टेंस है बच्चों यहाँ पे वो एक्स है, ठीक है। और सी डी परत की जो डिस्टेंस है बच्चों एक्स प्लस डी एक्स, यानी कि जो डिस्टेंस बच्चों आपकी है वो डी एक्स है, यानी कि दूरी में कम परिवर्तन हुआ। जब दूरी में बच्चों कम परिवर्तन हो गया तो अगर इसका वेग बच्चों यहाँ पे वी है तो उसका ऑटोमेटिक वेग यहाँ पर आपका ज्यादा हो जाएगा। तो दूरी के सापेक्ष वेग में परिवर्तन हुआ, वेग में परिवर्तन यानी कि वृद्धि हो रही है, ठीक है। <clears throat> तो देखिए बच्चों, माना कोई द्रव किसी दृढ़ क्षैतिज तल पर धारा रेखीय प्रवाह में बह रहा है, माना दृढ़ तल से x तथा x प्लस डी दूरी पर, मतलब dx दूरी पर द्रव की दो परतें P है ना, परतें P व Q। अगर बच्चों हम इसको P परत मान के चलें, इसको बच्चों Q परत मान के चलें, क्रम से V व V प्लस डी वेग, V व V प्लस डी वी आएगा बच्चों यहाँ पे। तो इसको यहाँ पर आप कर लिख लेंगे V plus D V, V plus D V है जैसा हमने यहाँ पे डायग्राम में दिखा रखा है, ठीक है। तो उसका मतलब यहाँ पर बच्चों आपका ये हो गया कि द्रव की इन परतों के बीच में दूरी के सापेक्ष जो वेग परिवर्तन होगा वो क्या होगा, v two minus V one बटे x two minus x one जाएगा। We to की वैल्यू क्या जाएगी, x plus v plus delta v, और यहाँ पर माइनस आएगा तो ये इससे कैंसिल हो जाएगा, एक्स से एक्स कैंसिल हो जाएगा, तो आपके पास बचेगा बच्चों d v upon d x, ठीक है। अब इसका बच्चों मात्रा की बात करें तो अगर मात्रा की बात करते हैं बच्चों तो हम जानते हैं कि जो वी का मात्रक आता है आपका वो मीटर प्रति सेकंड होता है। dx है दूरी, दूरी यानी कि डिस्टेंस, डिस्टेंस के बाद जो मात्रक जाएगा मीटर, तो मीटर से मीटर का जाएगा कट जाएगा, इसलिए इसका जो मात्रक जाएगा बच्चों वो जाएगा सेकंड इनवर्स, ठीक है। तो ध्यान देंगे इसका जो मात्रक जो आपका जा रहा है वो जा रहा है सेकंड इनवर्स, उसको जो वी में सूत्र जाएगा आपका जाएगा माइनस के टी की पावर माइनस के वन, ठीक है। कितना जाएगा टी की पावर बच्चों माइनस के वन। ये बहुत इंपॉर्टेंट है, आपको ये इसकी विमा याद रखनी होगी। क्वेश्चन कई बार एग्जाम में ऐसा आ जाता है कि टी की पावर माइनस के वन किस किन दो भौतिक राशि की विमा है, तो वो लिखिए, तो आप लिखेंगे नंबर एक आपका जाएगा यहाँ पे वेग प्रवणता, नंबर दो आपकी होती है विमा किसकी, आवर्ती की, ठीक है। तो इस तरीके से आपको ये याद रखना होगा कि टी की पावर माइनस वन है वो किस किस की विमा होती है, ठीक है। चलिए अब आगे चल लेते हैं। <clears throat> अब जब आगे चलते हैं बच्चों तो यहाँ ध्यान देंगे, आगे कहते हैं शांत गुणांक। तो शांत गुणांक निकालने से पहले बच्चों हम बात करेंगे श्यान बल के बारे में। तो जैसे मैं अभी आपको समझा रहा था कि जब भी कोई द्रव गति करता है, जैसे मैंने अभी आपको समझाया कि बीकर में मान लेते हैं कि हमने कोई द्रव लिया, ठीक है, वो स्थिर अवस्था में रहा होगा, उसमें हमने एक छड़ को डाला, उसको हिलाया तो गति की अवस्था में आ गया, ठीक है। जब वो गति की अवस्था में आ गया तो बच्चों न्यूटन के फर्स्ट लॉ के अकॉर्डिंग, न्यूटन का फर्स्ट लॉ क्या कहता है कि यदि कोई वस्तु गति की अवस्था में तो गति की अवस्था में रहेगी तब तक रहेगी जब तक कोई वस्तु बलने लगे।
तो अगर बच्चों हम बीकर में पानी या द्रव को डालकर हिला चुके होंगे, गति की अवस्था में लेकर आ चुके होंगे, फिर उस रोड को हटा चुके होंगे, तो हमने तो कोई बल नहीं लगाया, तो कुछ समय बाद बच्चों वो कैसे ठहर जाता है? तो इसका मतलब द्रव की परतों के मध्य कोई एक ऐसा बल कार्य करता है, जैसे श्यानता गुण के, श्यानता के गुण के कारण वहां पर कोई एक ऐसा बल कार्य कर रहा है जो उनकी गति का विरोध करता है, ठीक है बच्चों। उस बल का नाम यहाँ पर रखा है श्यान बल, यानी कि श्यान बल बच्चों यहाँ पर काम करता है। अब वहां पर जो श्यान बल काम करता है वो दो बातों पर निर्भर भी करता है, ठीक है। तो ध्यान देंगे, न्यूटन के अनुसार द्रव की विभिन्न परतों के बीच में होने वाली आपेक्षिक गति के कारण परस्पर संपर्क में स्थित दो द्रव परतों के बीच में लगने वाला श्यान बल दो बातों पर बच्चों निर्भर करता है। नंबर एक, परतों के संपर्क क्षेत्र पर ए के अनुक्रमानुपाती होता है, ए के अनुक्रमानुपाती होता है, यानी कि एफ प्रोपोर्शनल ए होगा, एफ प्रोपोर्शनल आपका बच्चों ए जाएगा, ठीक है। नंबर दो, परतों के बीच वेग प्रवणता, परतों के बीच वेग प्रवणता क्या बच्चों अनुक्रमानुपाती होता है, वेग प्रवणता क्या आपकी dv अपॉन डी एक्स, ठीक है। तो यहां से दोनों को बच्चों यहां से कंबाइन करेंगे, इसे इक्वेशन नंबर एक मान लेंगे, इसको इक्वेशन नंबर दो मान लेंगे। फिर बच्चों यहां से हम कह सकते हैं कि समीकरण एक व दो से हमने कंबाइंड किया और कंबाइंड करके बच्चों देखिए क्या आ जाता है यहाँ से आपका कंबाइंड जैसे आप करेंगे तो आपका आ जाता है यहाँ पे F proportional A plus sorry A D V upon D X, ठीक है। इसको हटाने के लिए बच्चों यहाँ पे कांस्टेंट डालते हैं plus minus eta, plus minus eta A D V upon D X, ठीक है। अब जैसे बच्चों यहाँ पे ये ईटा डल गया है, ठीक है, ईटा जैसे डल गया बच्चों यहाँ पे आपका, तो इस ईटा को ही यहाँ पर बच्चों कहते हैं श्यानता गुणांक, ठीक है। ईटा द्रव की परतों के लिए एक नियतांक है जिसे द्रव के श्यानता क्या कहते हैं बच्चों, श्यानता गुणांक कहते हैं। और दूसरा प्लस माइनस चिन्ह क्या दिखाता है बच्चों, प्लस माइनस चिन्ह यह दिखाता है कि ये जो बल होगा आपका अन्योन्य बल होगा। अन्योन्य अन्योन्य बल का मतलब कि ऊपर वाली परत नीचे वाली परत पे पीछे की तरफ बल लगाती है, <clears throat> ऊपर वाली परत नीचे वाली परत पे कहते हैं कि मैं आगे की तरफ जा रही हूँ, और नीचे वाली परत ऊपर वाली परत को बच्चों पीछे की तरफ रोकने का प्रयास करती है, ठीक है। तो अब यह ध्यान देंगे कि प्लस माइनस के चिन्ह यह प्रदर्शित करता है कि यह बल एक परत पर एक दिशा में तथा दूसरी परत <clears throat> दूसरी परत पर उसके विपरीत दिशा में बच्चों कार्य करता है, ठीक है। तो यहाँ पर प्लस माइनस का केवल काम इतना सा है, ठीक है। अब अगर यहाँ से बच्चों ईटा को निकाला जाए तो ईटा बराबर आपका क्या आएगा, एफ अपॉन में A D V upon D X आएगा, ठीक है। यहाँ से हम इस वैल्यू को बच्चों निकाल लेंगे, ठीक। चूंकि श्यानता गुणांक के बारे में बच्चों में बात करनी है तो श्यानता गुणांक के बारे में बात करने के लिए हम बच्चों इसको मान लेंगे एक मीटर स्क्वायर मान लेंगे, ठीक है, इसको मान मान लेंगे सेकंड इनवर्स। तो आपका बच्चों यहाँ पर जाएगा ईटा बराबर एफ आ जाएगा। अर्थात किसी द्रव का श्यानता गुणांक उस श्यान बल के, चूंकि एफ के बराबर है ना, श्यान बल के परिमाण के बराबर होता है जो उस द्रव की परस्पर संपर्क में स्थित, परस्पर संपर्क में स्थित एकांक क्षेत्रफल वाली, चूंकि एक है ना यहाँ पे बच्चों, एकांक क्षेत्रफल वाली दो परतों के बीच में कार्य करता है, जबकि उनके बीच में वेग प्रवणता बच्चों कैसी हो, एकांक हो। चूंकि आप देखिए वैल्यूज की भी आपने एक मान के चले हैं, ठीक है, तो इस तरीके से आप उसको निकाल सकते हैं, उसको परिभाषित बच्चों कर सकते हैं, ठीक है। <clears throat> इसके बाद बच्चों <clears throat> श्यानता गुणांक की वीमा बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है, उसका मात्रक भी बच्चों बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर बच्चों यहाँ से निकाल लेते हैं ईटा के लिए, तो आप ध्यान देंगे यहाँ पे, आप जानते हैं कि ईटा बराबर आपका आ चुका है F upon A into D V upon D X. तो एफ क्या है बच्चों, बल है, बल की में आपकी एम एल टी के पावर माइनस टू की टू, ए की पावर एल मतलब ए के लिए एल टू आ जाएगा, फिर वेग के लिए एल टी माइनस वन आ जाएगा और यहाँ पे एल आ जाएगा, तो ये तो इससे कैंसिल हो जाएगा, ठीक है। यहाँ पे दो बचेंगे, ऊपर जाके बच्चों माइनस हो जाएगा क्योंकि एम एल माइनस वन आएगा और ऊपर जाके प्लस हो जाएगा, तो यहाँ पे बच्चों आपकी वे, वे इसकी वीमा आ जाएगी M L minus one T के पावर माइनस के बच्चों वन, ठीक है। ऐसे पद्धति में इसका जो मात्रक होता है, एम के लिए किलोग्राम आ गया, एल के लिए मीटर पर मीटर आ गया, चूंकि यहाँ पर लगा हुआ है ना ये वाला, ये पर लगा हुआ है, ठीक है, kilogram metre, kilogram पर मीटर सेकंड, ठीक है। इसका बच्चों एक अन्य मात्रक भी होता है जिसको हम कहते हैं पवाइज, ठीक है। एक पवाइज बराबर बच्चों आपको क्या होता है, <clears throat> एक पवाइज बराबर बच्चों आपको होता है एक बटे दस किलोग्राम पर मीटर सेकंड, ठीक है। तो इस तरीके से बच्चों आपको ये मात्रक भी याद रखना है, क्योंकि एग्जाम में क्वेश्चन जब आता है आपका तो उसमें कई बार आपको किलोग्राम पर मीटर सेकंड में आपको वैल्यू ना देकर पवाइज में देगा, तो उसका कन्वर्ट करने के लिए पॉइंट वन यानी कि आपको पॉइंट वन से मल्टीप्लिकेशन करना होता है, ठीक है। चलिए अभी स्टॉक्स का नियम देख लेंगे। स्टॉक्स का नियम क्या है? अब स्टॉक्स एक स्टॉक्स का नियम क्या आता है कि ये जब भी मान लेते हैं अगर आपके पास में कोई ऑब्जेक्ट है और किसी अशांत द्रव है ना, या किसी शांत द्रव में जब वो बच्चों गिरता है, ठीक है, जब वो गिरता है तो गिरते समय उसका जो वेग होता है वो धीरे धीरे करके, जैसे वो गिरेगा बच्चों उसका वेग धीरे धीरे करके कम होने लगेगा और कम होते होते एक ऐसे स्थिति आ जाएगी जब उसका वेग कांस्टेंट हो जाएगा और कांस्टेंट हो जाने के बाद में फिर वो नीचे की तरफ कांस्टेंट वेग से गति करेगा। तो उस कंडीशन में जो द्रव होता है, है ना, उस ऑब्जेक्ट पे ऊपर की तरफ एक बल लगाता है, उस बल का नाम यहाँ पर रखा जाता है आपका, जो स्टोक्स के नियम के अनुसार आता है, ठीक है। उस बल की वैल्यू बच्चों आपकी होती है एफ बराबर six pi eta R V. Six pi constant value, eta उस तरफ का शांत गुणांक होगा, आर उस गोले की त्रिज्या होगी, वी उस वी क्या होगा बच्चों यहाँ पे सीमांत वेग होगा, क्योंकि उस कांस्टेंट वेग को यहाँ पर बच्चों कहा जाता है सीमांत वेग, ठीक है। तो देखिए <clears throat> वैज्ञानिक स्टॉक्स ने विभिन्न परतों, द्रव एवं गैस में छोटी गोली, गोलियों वस्तुओं की गति के संबंध में अनेक प्रयोग किए और इन प्रयोगों में पर्याप्त निष्कर्षों के आधार पर बताया कि इस <clears throat> शांत गुणांक यानी ईटा शांत गुणांक वाले द्रव में गिरती हुई स्मॉल त्रिज्या की छोटी गोली पर कार्य करने वाला श्यान बल निम्न बातों बच्चों निर्भर करता है। नंबर एक शांत गुणांक पर, नंबर दो गोली के वेग पर, नंबर तीन त्रिज्या पर। तो फॉर्मूला आपका यहाँ पर ये वाला निकल के जाता है, ठीक है। और जो आपका वे, वेग होगा बच्चों आपका वो वी होगा आपका सीमांत वेग, ठीक है। तो आपको एक नियत वेग से जब गति करते हो तो आपको ध्यान रखना होगा कि वो सीमांत वेग आपका होता है। अब सीमांत वेग की वैल्यू कैसे निकालेंगे, अभी जस्ट निकालने वाले हम उसकी वैल्यू। तो ध्यान आपको बस इतना रखना है कि अगर आपसे भी पूछ रहे हैं कि स्टोक्स का नियम क्या होता है, तो स्टोक्स के नियम में आपको ये फॉर्मूला लिख कर आना है, एफ बराबर सिक्स पाई आर वी, ठीक है। मात्रा क्या रहेगा बच्चों इसका, न्यूटन, ठीक है। <clears throat> चलिए अगर यहाँ तक बात क्लियर है बच्चों आपकी, तो अब आगे देखेंगे यहाँ पे। जैसे अगर हम बात करते हैं बच्चों आपसे सीमांत वेग के बारे में, देखिए बच्चों <clears throat> सीमांत वेग क्या कहता है, किसी शांत द्रव में गिरते पिंड द्वारा गिरते पिंड द्वारा प्राप्त नियत महत्तम वेग। जैसे मैंने अभी आपको समझाया कि जब भी किसी द्रव में कोई ऑब्जेक्ट गिरता है तो गिरते समय बच्चों उसका वेग कम होने लगता है, लेकिन जीरो नहीं होता। क्योंकि अगर जीरो हो जाएगा तो वो गेंद या ऑब्जेक्ट जो आपका होगा बीच में रह जाएगा, पर तो ऐसा नहीं होता, वो ऑब्जेक्ट आपका बीच में ना रह के वो उस द्रव के धरातल यानी कि तल तक जाता है, ठीक है। तो तल तक पहुँचते समय वो अपना एक वेग को महत्तम वेग प्राप्त कर लेता है, जिसको हम यहाँ पर बच्चों सीमांत वेग कहते हैं। महत्तम वेग को पिंड <clears throat> का सीमांत वेग बच्चों कहते हैं यहाँ पर, ठीक है। दूसरे शब्दों में अगर कहें यहाँ पे तो किसी द्रव में स्वतंत्र रूप से गिरते किसी पिंड का सीमांत वेग वह नियत वेग होता है जिस पर पिंड का भार, जिस पर पिंड का भार उस पर द्रव द्वारा लगाए गए श्यान बल के श्यान बल में उत्पन्न बल से संतुलित हो जाता है, ठीक है। तो देखिए क्या इसकी वैल्यू निकल के आती है बच्चों। हम बच्चों यहाँ मान लेते हैं कि हमारे पास में यहाँ पर एक ये द्रव है, ठीक है। इस द्रव में बच्चों क्या हो रहा है ध्यान देंगे आप, कि मान लेते हैं कि हमारे पास में यहाँ पर ये द्रव चल रहा है, ठीक है। इस द्रव में बच्चों यहाँ पर आपका, आपके पास में ये कोई लिक्विड है, है ना, ये कोई आपके पास में बच्चों लिक्विड है। अब इस लिक्विड में मान लेते हैं कि हमने कोई एक ऑब्जेक्ट ले रखा है, ठीक है। अब इस ऑब्जेक्ट में जैसे बच्चों हम लेके चलेंगे यहाँ पे, तो उसमें होगा क्या बच्चों, मान लेते हैं कि हमारे पास में लिक्विड आ गया, ठीक है, ठीक। अब इस लिक्विड में बच्चों होगा क्या, इस लिक्विड में हम मान के चल लेते हैं हमारे पास में बच्चों ये वाला गोला है, ठीक है, ये वाला हमारे पास बच्चों एक गोला आ गया है। अब जब गोला आ चुका है बच्चों तो इस गोले का रेडियस मान के चल लेते हैं कि स्मॉल आर रेडियस इसके रही होगी, ठीक है। तो उस कंडीशन में बच्चों यहाँ पर एक बाहर काम करता है आपका एम जी, ठीक है। अब जो एम होता है वो होता है बच्चों आपका क्या, एम द्रव्यमान होता है। तो द्रव्यमान को बच्चों अगर हम यहाँ पे बदलें तो उसको लिख सकते हैं, हम जानते हैं कि जो घनत्व आपका होता है वो आपका होता है द्रव्यमान बटे वॉल्यूम यानी कि आयतन। तो यहाँ से अगर निकालें बच्चों एम की जगह तो आपका आ जाएगा वी इंटू में डी डी यानी कि डेंसिटी, ठीक है, इंटू में जी। अब जो डेंसिटी आप बच्चों आपका यहाँ पे होता है वो आपको देखना होगा कि यदि आपका ऑब्जेक्ट जो है वो उस लिक्विड में नीचे की तरफ जा रहा है, मान के चल लेते हैं कि इसकी डेंसिटी आपकी रो होगी और उस लिक्विड की डेंसिटी आपकी सिग्मा होगी। अगर सिग्मा की वैल्यू रो से कम है तो देन वो आपका ऑब्जेक्ट नीचे की तरफ जाएगा, अगर सिग्मा की वैल्यू ज़्यादा है देन वो ऑब्जेक्ट आपका ऊपर की तरफ आएगा। तो उस केस में बच्चों उसको लिख लेते हैं यहाँ पे रो माइनस के सिग्मा इंटू में जी लिख लेते हैं, ठीक है। तो इस तरीके से आपका आ जाता है और उस पर लगाया गया इस द्रव के द्वारा जो बल होगा शान में बच्चों वो होगा सिक्स पाई ईटा आर वी, ठीक है। तो माना कि स्मॉल त्रिज्या बाई स्मॉल मतलब रो घनत्व की छोटी गोली सिग्मा घनत्व के किसी द्रव में स्वतंत्र पूर्वक बच्चों गिराई जाती है। जब गोली सीमांत वेग बच्चों प्राप्त कर लेते हैं उस कंडीशन में उस पर दो बल यहाँ पर कार्य करते हैं। नंबर एक नीचे की तरफ कार्य करने वाला भार आपका है ना, भार माइनस इसको चेंज कर लेंगे बच्चों यहाँ से, तो आपकी आ जाएगी वी इंटू में रो माइनस के सिग्मा इंटू में जी चला जाएगा, और वी चूंकि गोला हमारे पास में है स्मॉल रेडियस का तो चार बटे तीन पाई आर क्यूब रो माइनस के सिग्मा इंटू में बच्चों जी चला जाएगा, ठीक है। दूसरा, दूसरा बच्चों में काम करता है यहाँ पे <clears throat> कौन सा बल बच्चों काम करेगा यहाँ पे, <clears throat> श्यान बल बच्चों काम करेगा यहाँ पे, ठीक है। श्यान बल कितना था आपका यहाँ पे, श्यान बल आपका बच्चों काम करता है यहाँ पे एफ बराबर six pi eta R V. इसको इक्वेशन नंबर दो मान लेंगे, इसको इक्वेशन नंबर एक मान लेंगे, ये भी रहेगा तो बच्चों एफ, दोनों का अब आपको बस बराबर रख देना है, दोनों का आपको बराबर रख देना है। तो देखिए बच्चों क्या होगा, समीकरण एक व दो से यहाँ पे six pi eta R V बराबर आपका जाएगा चार बटे तीन pi R cube rho minus के सिग्मा इंटू में जी, ठीक है। तो यहाँ से देखिए बच्चों वी जब आपको निकालना होगा तो आपका आएगा चार बटे तीन pi R cube rho minus के सिग्मा जी अपॉन में सिक्स पाई ईटा आर, ठीक है। तो ध्यान देंगे जब इसको काटेंगे एक आर से यहाँ पे एक आर कम हो जाएगा, इसको काटेंगे पाई से पाई कैंसिल हो जाएगा, इसको काटेंगे दो दूनी चार, दो तिया छः, ठीक है। और जब इसकी गुना कर देंगे बच्चों तो आपका आ जाएगा वी बराबर दो बटे तीन तीन नौ, ठीक है, आर स्क्वायर रो माइनस के सिग्मा जी अपॉन में ईटा। तो ये आपका बच्चों सीमांत वेग का व्यंजक होगा, फॉर्मूला होगा। और सीमांत वेग में बच्चों सब कुछ कांस्टेंट होते सतह, ये केवल रेडियस पर डिपेंड करेगा, तो जितना ज़्यादा बड़ा गोला होगा उसका सीमांत वेग बच्चों उतना ज़्यादा हो जाएगा, ठीक है। तो ये सीमांत वेग आ गया। <clears throat> दूसरा बच्चों आपका है अवृत्तता का सिद्धांत, ठीक है, या सातत्यता का समीकरण। ये बहुत इंपॉर्टेंट है कि जब भी कोई द्रव किसी अशान मतलब असमान अनुप्रस्थ परिच्छेद की क्षेत्रफल या नली से गुजरता है तो नली के प्रत्येक बिंदु पर क्षेत्रफल और उसके वेग के गुणनफल जो होगा बच्चों वो नियतांक होता है, कांस्टेंट होता है। जब कोई असंपीड्य, असंपीड्य मतलब जो जिसमें श्यानता गुण ना हो, यानी कि वो बेहतर है, ठीक है। असंपीड्य तथा अश्यान द्रव किसी असमान अनुप्रस्थ अनुप्रस्थ काट वाली नली में धारा के प्रवाह बह रहा हो तो नली के प्रत्येक स्थान पर अनुप्रस्थ काट के क्षेत्रफल तथा द्रव के वेग का गुणनफल बच्चों नियत रहता है। इसी को यहाँ पर कहते हैं अवृत्त सिद्धांत, ठीक है। अवृत्त सिद्धांत मतलब इस तरीके से कि यदि आपके पास में कोई नली है इस तरीके से बच्चों, यहाँ पे इसको मान के चलें कि इसका एरिया बच्चों यहाँ पे ए वन होगा, यहाँ पे इसका एरिया ए टू होगा, ठीक है। अब उस केस में मान के चलें कि यहाँ पे कोई द्रव का धारा के प्रवाह इस तरीके से जा रहा होगा तो यहाँ पर <clears throat> यहाँ पर आपका वेग जो होगा वो we one होगा, यहाँ पर वेग आपका we to होगा। तो ये कहता है आपका कि ए वन वी वन बराबर आपका ए टू we to होगा, यानी कि आप इसको कह सकते हैं कि जो ए वी होगा बच्चों आपका वो नियत होगा, ठीक है। तो इसी को कहते हैं अविरतता का सिद्धांत। ये कांस्टेंट है, बहुत इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में कई बार पूछा जाता है आपसे। तो देखिए इस तरीके से आपका लेके चलेंगे यहाँ पर ये, जैसे हमने देखा कि हमारे पास में बच्चों ये कोई आपके पास में धारा रेखीय नली है, इसमें हर पॉइंट पे आपका जो एरिया वो डिफरेंट डिफरेंट है। तो हमने देख लिया कि यहाँ पे ए वन है, यहाँ पे ए टू है, यहाँ पर वेग प्रवेश करने वाला वी वन होगा, यहाँ पे वी टू होगा, इसको ए और बी मान लिया बच्चों। तो उत्पत्ति देखिए, माना <clears throat> एक असंपीड़ित तथा अशांत द्रव एक असमान अनुप्रस्थ काट की नली ए बी से होकर गुजर रहा है। माना कि नली के ए से बी सिरे का अनुप्रस्थ काट का क्षेत्रफल क्रम से ए वन में ए टू है, यानी कि इसका ए वन वे ए टू, वेग वी वन वे वी टू है। तो माना कि द्रव का घनत्व रो है, सिग्मा एक्स में प्रवेश करने वाला द्रव एक सेकंड में वी वन दूरी तय करता है। अब एक सेकंड में वी वन दूरी, ठीक है। चूंकि हम बच्चों क्या जानते हैं, हम जानते हैं कि चाल बराबर आपको होता है दूरी बटे समय। तो जब दूरी निकालनी हो तो क्या आएगा, दूरी निकालनी हो तो क्या आएगा बच्चों, चाल गुना समय। समय कितना लिया बच्चों हमने, एक सेकंड। तो यहाँ पर प्रवेश चाल आपकी वी और समय आपका एक सेकंड, तो कितनी दूरी आएगी बच्चों, वी वन आएगी। इसलिए आपको यहाँ पर आ रहा है एक्स हिस्से पे, ठीक है। <clears throat> जो आपका यहाँ पे बच्चों एक्स वाला हिस्सा होगा, ये वाला बच्चों आपका वाई वाला हिस्सा होगा। एक्स सिरे से प्रवेश करने पर दूरी बच्चों वी वन तय करता है, ठीक है। तो हम यहाँ पर कह सकते हैं कि अतः एक सेकंड में ए सिरे से सिरे ए पर क्षेत्रफल ए से गुजरने वाले द्रव का आयतन कितना होगा बच्चों, एरिया इंटू डिस्टेंस हो जाएगा। दूरी कितनी है बच्चों, वी वन, एरिया कितना है आपका ए वन, तो आपके आयतन कितना होगा ए वन वी वन, ठीक है। एक सेकंड से गुजरने वाले जो द्रव का घन द्रव्यमान होगा बच्चों क्या हो जाएगा, आयतन गुना घनत्व हो जाएगा। जो द्रव यहाँ से प्रवेश करेगा वही द्रव वहां से बच्चों बाहर निकलेगा। तो घनत्व अगर यहाँ पर रो है बच्चों तो घनत्व यहाँ पर भी आपको रो ही रहेगा। इसी प्रकार एक सेकंड में सिरे बी से गुजरने वाले द्रव का आयतन rho into V A two V two हो जाएगा, ठीक है। आयतन बच्चों आपका समान होता है, ठीक है, केवल उसकी आकृति बदल सकती है, आयतन समान रहेगा। यानी कि जो द्रव आपका एक्स में प्रवेश करता है वही तो द्रव आपका वाई सिरे से बाहर निकलेगा। इसलिए जब दोनों को बराबर रखा जाएगा तो यहाँ से रो से रो कैंसिल हो जाएगा और आपके पास बच्चों निकल के यहाँ पर आ जाएगा ए ए वन वी वन बराबर ए टू वी टू। इसका मतलब आपका यहाँ से आ गया बच्चों A V one sorry A V बराबर नियतांक, ठीक है। इसी को यहाँ पे बच्चों कहते हैं अवृत्त का सिद्धांत, ठीक है। <clears throat> चलिए बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको ध्यान से देखेंगे आप। अब देखेंगे कि किसी बहते हुए द्रव में कितने प्रकार की ऊर्जा होती हैं। जब कोई द्रव बहता है बच्चों तो उसमें नॉर्मली तीन प्रकार की आपकी ऊर्जा होंगी। नंबर एक जैसे आपका दाब ऊर्जा होगी, नंबर दो आपका गति ऊर्जा होगी बच्चों, नंबर तीन आपकी स्थितिज ऊर्जा रहेगी, ठीक है। तो देखिए यदि किसी द्रव के ए क्षेत्रफल पर पी दाब पड़ रहा है और यह द्रव इस दाब के कारण स्मॉल एल डिस्टेंस को तय कर लेता है, यानी कि एल दूरी को तय करता है, ठीक है, तो विस्थापित हुए द्रव की दाब ऊर्जा जो होगी बच्चों क्या कार्य होगा, बल गुना विस्थापन से आ जाएगा। बल क्या होगा बच्चों, चूंकि आप जानते हैं कि P बराबर का होता है F अपॉन ए, तो यहाँ से अगर आपको निकालते हैं तो P इंटू में A आ जाएगा, ठीक है। तो देखिए P इंटू ए आ गया, दूरी कितनी आपकी आ रही है बच्चों, विस्थापन यानी कि L, ठीक है।
अब आप जानते हैं <clears throat> कि द्रव का जो आयतन होता है क्षेत्रफल इंटू विस्थापन होगा, यानी कि आपका ए एल हो जाएगा। तो एकांक आयतन के लिए आपको इससे भाग करना होगा तो आपका यहाँ से कैंसिल होकर केवल पी आ जाएगा। तो इसका मतलब हो जाएगा बच्चों एकांक आयतन में दाब ऊर्जा जो होती है आपकी पी होगी, ठीक है। <clears throat> और गति ऊर्जा बच्चों, यदि स्मॉल एम द्रव, स्मॉल एम द्रव्यमान एवं वी आयतन का कोई घनत्व स्मॉल वी वेग से गति कर रहा है तो उसका जो गति ऊर्जा होगी बच्चों एक बटे दो वी स्क्वायर होगी। लेकिन जब एकांक आयतन निकालेंगे तो आयतन से बच्चों उसको भाग कर देंगे और एम अपॉन वी द्रव्यमान बटे आयतन आपका बन जाएगा घनत्व। घनत्व को दिखाते हैं बच्चों रो से। तो इसलिए आप ध्यान रखेंगे ये कि एकांक आयतन की गतिज ऊर्जा बहते हुए द्रव की एक बटे दो रो वी स्क्वायर होती है, ठीक है। और दाब ऊर्जा के बारे में अगर बच्चों बात करें हम यहाँ पे, सॉरी स्थिति ऊर्जा के बारे में, तो स्थिति ऊर्जा आपकी होती है बच्चों एम जी एच, लेकिन एकांक आयतन जब निकालेंगे तो वी से भाग कर देंगे, ठीक है, और एम अपॉन वी बन जाएगा बच्चों आपको रो, ठीक है। तो इस तरीके से आपको बच्चों यहाँ पर ये याद रखना है, तो बहुत इंपॉर्टेंट है। <clears throat> अब आगे चल लेते हैं बच्चों, बर्नौली की थ्योरम या बर्नौली का सिद्धांत, ये बहुत इंपॉर्टेंट है बच्चों, आपके एग्जाम में कई बार ये आता है। तो बस आपको इतना सा याद रखना है कि किसी भी धारा रेखीय या संपीड़ित जब कोई द्रव धारा रेखीय प्रवाह में बहता है तो बहते समय उसके एकांक आयतन कुल ऊर्जा यानी कि दाब ऊर्जा, गतिज ऊर्जा और स्थिति ऊर्जा तीनों का योग बच्चों नियत रहता है, ठीक है। तो आप देख लीजिए <clears throat> यहाँ पर, यदि कोई असंपीड़ित तथा एवं अश्यान द्रव धारा रेखीय प्रवाह में एक स्थान से दूसरे स्थान तक बहता है तो इसके मार्ग के प्रत्येक बिंदु पर एकांक आयतन के लिए दाब ऊर्जा, ठीक है, दाब ऊर्जा व गतिज ऊर्जा व स्थिति ऊर्जा, ठीक है, स्थिति ऊर्जा का बच्चों योग नियतांक रहता है, ठीक है। इस प्रकार हम यहाँ पर बच्चों कह सकते हैं कि जो बर्नौली की प्रमेय होती है वो ऊर्जा संरक्षण के सिद्धांत पर कार्य करती है। किस पर कार्य करती है? ऊर्जा संरक्षण के सिद्धांत पर कार्य करती है, ठीक है। तो उपरोक्त समीकरण हम दाब की विमा जानते हैं बच्चों कि यहाँ पर बच्चों क्या आती है आपकी M L minus one T की पावर माइनस वन आती है, ठीक है। <coughs> तो चलिए बच्चों आगे चल लेते हैं। अब किसी भी प्रवाहित द्रव में हम यहाँ पे निकालते हैं दाब शीर्ष, वेग शीर्ष, गुरुत्व शीर्ष, तो आपका बच्चों क्या निकल कर आता है? तो बर्नौली की जो बच्चों प्रमेय होती है आपकी, बर्नौली की प्रमेय को आपको भाग करना होता है रोजी से। रोजी से जैसे भाग करेंगे तो आपको देखिए पी बटे रोजी आएगा, फिर यहाँ पे देखेंगे तो रो से रो कैंसिल हो जाएगा, यहाँ पे आपका एच आ जाएगा। तो बच्चों पी अपॉन रोजी को कहते हैं दाब शीर्ष, ठीक है। V square by two G को कहते हैं बच्चों आपका वेग शीर्ष, ठीक है, और एच को बच्चों कहते हैं यहाँ पे गुरुत्वीय शीर्ष, ठीक है। तो इस तरीके से आपको ध्यान रखना है कि अगर आपको दाब शीर्ष, वेग शीर्ष, गुरुत्वीय शीर्ष निकालना है तो बर्नौली प्रमेय को आपको रोजी से बच्चों भाग करना होगा। जैसे आप रोजी से भाग कर देते हैं तो फिर आपको दाब शीर्ष, वेग शीर्ष, गुरुत्वीय शीर्ष तीनों बच्चों यहाँ पर आपको मिल जाएंगे, ठीक है।
और यदि बच्चों आपका <clears throat> बहता हुआ द्रव आपका क्षैतिज तल में जा रहा है तो उस केस में बच्चों आपका H1 बराबर H2 हो जाएगा। तो जब आपको कोई द्रव क्षैतिज तल में बह रहा होगा तो यानी कि उस केस में आपकी हाइट पहले वाले हिस्से की और दूसरे वाले हिस्से की बच्चों बराबर रही होगी। मतलब किस तरीके से बच्चों हम यहाँ पर कह रहे हैं आपसे, इस तरीके से कहना चाह रहे हैं बच्चों हम आपसे कि अगर मान लेते हैं कि हमारे पास में बच्चों ये कोई तल है, ठीक है, बात समझ में आ रही है, यहाँ से कोई तल है आपका और इस तल से अगर हम बात करें यहाँ पर <clears throat> अगर हम बात करें बच्चों यहाँ पर कोई एक नली है ये वाली, यहाँ पर कोई एक नली है ये वाली, इस नली में यहाँ से यहाँ तक की जो बच्चों आपकी हाइट है ये वाली, इस नली की और उस नली की, ठीक है, चूंकि अगर बच्चों यहाँ पे देखते हैं इसको जब यहाँ पे मिलाते हैं इसको इस तरीके से, तो आपकी हाइट यहाँ पर भी h रहेगी, यहाँ पर भी आपकी h रहेगी। वैसे तो 2 होगा लेकिन दोनों आपकी हाइट बराबर हो जाएगी ना, तो इसको बच्चों x मान लेंगे, इसको बच्चों y मान लेंगे। तो जो द्रव आपका बच्चों यहाँ पर प्रवेश करेगा वही द्रव तो बाहर निकलेगा, ठीक है। तो उस केस में बच्चों यहाँ पर आपका प्रवेश करते समय वेग v1 रहेगा, यहाँ से बाहर निकलते समय वेग v2 रहेगा, एरिया है ना, तो एरिया भी आपका अलग अलग हो सकता है, ठीक है। तो ध्यान के क्षैतिज तल, क्षैतिज तल अगर आपका है तो उस केस में क्या होगा, P1 आपका हो जाएगा एक बटे दो रो वी वन स्क्वायर हो जाएगा plus P two plus one by two rho V square हो जाएगा, ठीक है, रो वी टू स्क्वायर हो जाएगा। चूंकि बच्चों आपका एच बराबर रहेगा तो एच यहाँ से कट जाएगा, तो उस तरीके से आपकी वैल्यू जो निकल कर आएगी बच्चों वो निकल कर आएगी पी बराबर sorry P plus one by two rho V square. अर्थ है किसी द्रव के क्षैतिज व धारारेखीय प्रवाह के लिए प्रत्येक बिंदु पर दाब व द्रव के एकांक आयतन की गति ऊर्जा का योग बच्चों नियत रहता है। बर्नौली प्रमेय के समीकरण से स्पष्ट है कि <clears throat> किसी प्रवाहित द्रव या गैस में जिस स्थान पर दाब अधिक होता है वहां पर बच्चों वेग कम हो जाता है, ठीक है। तो आपको यहाँ पर ध्यान रखना होगा कि दाब अगर कम है तो आपका वेग बढ़ जाएगा, दाब अधिक है तो बच्चों आपका वेग घट जाएगा, ठीक है। चलिए बच्चों आज के लिए बस बच्चों इतना ही, मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में। धन्यवाद, हैप्पी लर्निंग।